तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट और फ्रेस कॉंटेंट मिलते रहें तो फूर्थ एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं हीरलाल नाम के एक आदमी को जो की एक पेंटर है उसकी बीबी हमेसा बीमार रहती है लेकिन हीरलाल उसका हमेसा खयाल रखता है इसके बाद सुबह सुबह वह अपने घर से सिनमा की तरफ निकल जाता है जहां पर है अपनी आर्ट से सिनमा के वाहर मूवी के पोश्टर बनाने का काम करता है हीरलाल मूवी के पोश्टर बनाने का काम कई सालों से कर रहा है हीरलाल दा फैम गेम सीरीज का एक नया करेक्टर है जिसके बारे में हमें जादा कुछ नहीं बताया गया है फिलाल तो वह एक अना इसी आर्ट पर उसे चिपका देना जिस पर सिनेमा का ओनर उसे कहता है कि बहुत पैंटिंग के लिए उसे पैसे भी नहीं दे सकता जिस पर हिरलाल उसे कहता है कि आप ब्रस और पैंट का पैसा दे देना मेरी आर्ट आप के लिए फिरी में है और साथ ही अगले सीन में हम देखते है Anamika को जो कि एक काल कोटरी में बंद है और बहे रो भी रही थी क्योंकि बहे अपने घरवालों को मिस्स कर रही थी अब 5 महिने पुराने पाश्ट के सीन को देखते हैं जहाँ पर अनामिका अपने घरवालों से जगड़ कर मनीस के घर पर आ जाती है जहाँ पर दोनों रात साथ बिताते हैं और दोनों ही काफी ज़्यदा खुस भी लग रहे थे इसके अगले सीन में हम देखते हैं कि अनामिका का गुछ साब ठंडा हो चुका है और वहे निकल के पास जाती है जहाँ पर निकल उसे अपनी एक सट निकालने को कहता है जिस पर अनामिका उसकी फेवरेट सट निकालती है निकल उससे कहता है कि ये सट मेरी फेवरेट है क्योंकि ये तुमने मेरी बटते पर दी थी लेकिन तबी निखिल अनामिका के मूँ को उसी सट से मून देता है और उसे कहता है कि वह रात बर कहां थी दरसल निखिल को कहीं न कहीं सख हो गया था कि अनामिका मानीस की घर पर थी जिसके बाद निखिल जब उसे छोड़ता है तो वह खुद को घवराया हुआ महसूस करती है क्योंकि उसकी उपर ये एक तरह का जानलेवा परहार था इस घटना के बाद अनामिका काफी ज़्यादा तुकी रहने लगी और वह अपने सेट पर आकर भी रोती है उसर दर अनामिका का मेका पाटिष्ट एक अनाथासर में जाता है और वह वहाँ पर मादब नाम के एक लड़के के बारे में पूस्ताच करता है लेकिन वहाँ का आदमी उससे कहता है कि उसे कुछ नहीं मालूम है और अगर कुछ पता चला तो वह उससे जरूर बताएंगे इसलिए वह उसका फॉन नमबर दे कर चला जाए अपसेट पर निखिल गायब था है इसलिए मिस्टर मुखरजी के साथ अनामिका ही बजट का रिव्यू करने लगती है तब ही बहाँ पर निखिल आता है और वह मिस्टर मुखरजी से कहता है कि उसके कार्ट बिलॉक हो चुके है जिस पर अनामिका कहती है कि उसी ने उसके कार्ट को बिलॉक करवाया है और बैर रिब्यू में भी ये चेक करना चाहती है कि आकर उसका पैसा जा कहां रहा है अगले सीन में अभी और उसके दोस्त समर को देखते हैं जो कि अभी की एक जैकेट को पहनता है जिसके अंदर से ड्रक्स निकलते हैं समर यहां पर अभी को समझाने की काफी जदा कोसिस करता है कि ये सब चीज़े गलत है लेकिन अभी उसकी कोई भी बात नहीं सुनता और इसी बात को लेकर उन दोनों के बीच में बहस हो जाती है जिसके कारण अभी समर को अपने घर से निकाल देता है अब सैट पर मनीस अनमीका से पूचता है कि क्या भी उसके साथ रात में डिनर करेगी जिस पर अनमीका हाँ तो कर देती है लेकिन भी कहती है कि उसे घर पर कोई बहाने बनाने होंगे अनमीका को मनीस का साथ अच्छा लगता है इसलिए भी हाँ कर देती है और कल रात का आने को कहती है अब प्रिजेंट के सीन में हम अमायरा और माधप को देखते हैं जहाँ पर माधप अमायरा से कहता है कि उसे मनीस पर सके और जब बहुत बात करी रहे होते हैं कि तब ही बहाँ पर कुछ लड़की आती है और वहाँ अमायरा से कहती है कि वहाँ उसकी मौम की बहुत बड़ी फैन है और उसके साथ सेल्फी लेकर चली जाती है और तब ही मादब के पास एक अनातासरम से कॉल आता है दरसल ये कॉल उन्हीं का था जहां पर मेकाप आर्टिस्ट गया था मादब से उसके हलचाल पूचता है और पूचता है कि वहाँ आकर कर क्या रहा है जिस पर मादब उसे बताता है कि वहाँ एक कमपनी में जॉब करता है और उसका अब तो प्रमोसन भी होने बाला है और जैसे वह उस बार में पहुझता है तो बहाँ पर एक और अरत निकल कर आती है और उससे कहती है कि बार तो बारा वजे के बाद खुलेगा इसलिए तुम बारा वजे के बाद आना तब अभी उसे कुछ ड्रक्स देता है और वह अंदर आ जाने को कह देती है जिसके बाद वह उस लड़की से मिलता है सबसे पहले अभी उससे उसका नाम पूछता है जिसमे वह लड़की बताती है कि उसका नाम रुची का है यहाँ पर अभी रुचीका से कहता है कि कभी कभी उसका मन करता है कि भे कहीं भाग जाए और कहीं जाकर छिप जाए साथ मैं अभी ये भी बताता है कि उसने सुसाइट करने की भी कोसिस की थी जिस पर हुची का उससे कहती है कि तेरे पास सब कुछ है पैसा है, घर है, फैमली है और वे लोग भी है जब तुने नस काटी थी तो तुझे बचाने वाले लोग भी लेकिन उसके पास to कुछ भी नहीं है जिसके बाद वह उसे अपने घर जाने को कहती है अब नायट के सीन में हम देख पाते हैं कि मनीज जो है वह अनमिका के लिए खाना बनाना सीख रहा है और सबी खाना बनाने वाले को उसने चुटी दे दी है और वह अपनी बेटी से कहता है कि कोई special guest आने वाला है और उसके लिए वह special खुदी खाना बनाना जाता है अनमिका तो कल आने वाली थी लेकिन मनीज एक दिन पहले से ही उसके लिए खाना बनाना सीख रहा है और बातों ही बातों में मनीज अपनी बेटी से माप भी मांगता है और उससे कहता है कि मुश्किल बक्त में मैं तुम्हारे साथ नहीं था और वहाँ प्रोमिस करता है कि आगे के जितने भी अच्छे बुरे पल होंगे वह उसके साथ ही रहेगा आगे हम देखते हैं कि अभीनास जब उस बार से लौट रहा था तब ही एक ट्रासजेंडर उसे परिसान करने लगता है जिससे तंग आकर अभीनास उसे मारने लगता है तब ही वहाँ पर उसी की जादबाले बहुत सारे आ जाते हैं तब अभीनास चुपचा वहाँ से भाग निकलता है और जब घर आता है तो अनामिका देखती है कि उसकी उपर चोट की निसान है इसलिए तुरंट ही उसे अपने कमरे मिले जाती है अभी यहाँ पर अनामिका को कुछ बताना चाहता था लेकिन बहुत कुछ नहीं बता पाता लेकिन अनामिका अभी तक वहाँ पर नहीं पहुँझी थी और जब अनामिका की आया घर आती है तो वह देखती है कि उस पैकेज में पिस्तॉल थी जिसें अनामिका ने मंगाया था अमनीज ने अनामिका का इंतजार करना बंद कर दिया था और वहें दुकी होकर बैट गया था क्योंकि वहें समझ चुका था कि अनमिका नहीं आने वाली तो दूसरी तरब अनमिका तो अब सोने की कोसिस कर रही है लेकिन वहें टेंसन में भी लग रही है अब एपिसोड के लाश्ट में हम देखते हैं इन सबी बातों के बाद जब हीरा लाल अपने घर के और लौट रहा था तो वहें देखता है कि उसके घर की तरफ लाइट जलते हुई नजर आ रही थी जिसके कारण में जल्दी से बहां पर पहुंचता है तो हम देखते हैं कि उस कमरे में आनमिका थी तब ही बहां पर हीरा लाल आता है और उससे कहता है कि तुमसे कितनी बार कहा है कि रात को लाइट नहीं जलानी है और इसी के साथ एपिसोड 4 खत्म होता है तो दूस्तों उमीद करता हूँ आपके वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंदाई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजेगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेस्ट कॉंटेट मिलते रहें थैंक्स पर वचिंग